हेलो स्टूडेंट्स, सो अब तक हम सब पढ़े थे कि किस तरह से वो अपने आप को अलग कर लेते हैं। अब नैरेटर की जो दादी माँ थी, how she accepted her seclusion with resignation. तो उसके बाद, उसके बाद क्या होता है ना, उसकी जो सबसे रिलैक्स्ड टाइम था वो क्या था ना, to feeding the to to feed the sparrows. This one is the most happiest hour for her, और you can say this was the most happiest hour for her. While she sat in the veranda, while she sat in the veranda breaking the bread into little bits, hundreds of little birds collected round her, creating a veritable bedlam of chirrupings. अब देखो यहाँ पे देखो जो एक्सप्रेशन है, मतलब जब वो खाना देता था तब क्या करता था, मतलब सारे पंछी जो एक साथ आके जमा कर, जमा होते थे आँगन में। तो उस टाइम जो है they created means the birds created a veritable bedlam of chirrupings. Veritable means मतलब several kinds of sounds, they produce several kinds of sounds, तरह तरह की आवाज, कोई चैं चू करता था, कोई, कोई और तरह की आवाज निकालता था। तो बेडलम क्या होता है एक्चुअली, एंड बेडलम का मतलब समझ लो, bedlam means actually it's means a confusion, और यू कैन से एक्चुअली क्या होता है, a scene of uproar and confusion. ठीक है, जैसे मैं, कोई एक इंस्टीट्यूशन हो जहाँ पे क्या होता है ना, जो मेंटल हॉस्पिटल में जिस तरह से इन, इन सच वे द, जिस तरह से मतलब आवाजें निकालते हैं लोग, मतलब तरह तरह की आवाजें निकालते हैं, मतलब क्योंकि पागलों का, जो पागल होते हैं वहाँ पे रहते हैं तो वो लोग चीखते हैं चिल्लाते हैं, तो इसी तरह से जैसे उसका कोई पर्टिकुलर रिदम नहीं होता है। ठीक है, in the same way here it is also the same kind of confusion created by the birds. And chirpings means, chirpings means it is the sounds of the birds. ठीक है, तो some came and perched on her legs, कुछ कुछ बर्ड्स जो है वो आते थे and perched on her legs, उसके लेग्स के ऊपर बैठ जाते थे। अदर्स ऑन हर शोल्डर्स, और बाकी जो है वो शोल्डर्स के ऊपर बैठते थे, कंधे पे बैठ जाते थे, मतलब बिल्कुल डरता नहीं था उससे। Some even sat on her head, और कुछ तो सर पे भी बैठ जाते थे। She smiled but never stood them away, never shooed them away. Shooed them away का मतलब होता है हाथ से भगा देना दूर। ठीक है, नेवर should, नेवर should के should means मतलब make them fly away by the help of his, help of her hands, मतलब हाथ से उसको भगा देना, हुस हास करके भगा देना। इस तरह से वो कभी नहीं भगाते थे, भले सर पे बैठे चाहे गोद पे बैठे। It use to be the happiest half hour, इसको अंडरलाइन करके रखना, इट इससे क्वेश्चन होगा क्योंकि कौन सी टाइम था उसके हैप्पीएस्ट, सबसे हैप्पीएस्ट हाफ आवर था, हाफ आवर था ये सबसे दिन के आधे घंटा जो था ये सबसे हैप्पीएस्ट हाफ आवर था of the day for her, मतलब उसकी दादी माँ के लिए।
When I decided to go abroad for further studies जब हम डिसाइड किए मतलब नरेटर के हायर स्टडीज के लिए अब्रॉड जा, जाना पड़ेगा तो जब वो अब्रॉड जाने के लिए डिसाइड किया I was sure my grandmother would be upset मुझे लगा था कि मैं श्योर था कि मेरी दादी माँ जो है वो अपसेट हो जाएँगे। I would be away for five years क्योंकि उसको पाँच साल के लिए बाहर जाना था ठीक है? And at her age one could never tell and दूसरी बात यहाँ पे देखो this line इस लाइन को बिल्कुल अंडरलाइन करके रखो इससे एकदम क्वेश्चन होगा क्योंकि what does this line symbolically what is uh, what is the symbolic incident or you can say what is the hint you can find out from this line? कौन सी ऐसी हिंट है जो इस लाइन से दिख रहा है? तो इस लाइन से यही रीजन है कि because the narrator's grandmother was too much old and no one can tell कि when she would die कौन मतलब उसकी मृत्यु जो है कभी हो सकता है। तो पाँच साल के लिए नरेटर बाहर जा रहा था, वापस आके वो फिर से अपनी दादी माँ को देख पाएगा कि नहीं, ये कोई नहीं कर सकता, क्योंकि at her age one could never tell देखो मतलब नो वन could tell और वन could never tell दोनों का मतलब सेम है, ठीक है? तो कोई ऐसा कोई नहीं बता सकता कि क्या हो सकता है। बट my grandmother could देखो लाइन पूरा नहीं है, लेकिन मीनिंग कंप्लीट है। तो but my grandmother could means my grandmother could tell that she would survive ठीक है? <laughs> लेकिन मेरी दादी में बोल सकते थे कि वो पाँच साल के बाद भी सुस्त रहेंगे, क्योंकि she was not even sentimental तो सेंटिमेंटल हुए नहीं थे। मतलब राइटर यहाँ पे हिंट दे रहा था, उसके साथ साथ उसके एग्ज़ाम्पल भी बता दे रहा था। मतलब सॉरी उसकी जो है मतलब प्रेडिक्शन भी कर दे रहा था कि आगे आगे क्या होने वाला है। इसकी और एक रेफरेंस तुम्हें मिलेगा, ठीक है, कि my grandmother could could tell और ये जो आगे के दिया नहीं गया है no one one could never tell लेकिन my grandmother could tell ये जो दोनों में बहुत एक आगे जाके और एक लाइन मिलेगा जहाँ पे तुम्हें इसकी रेफरेंस मिलेगा my grandmother could ठीक है। She was not even sentimental वो सेंटिमेंटल नहीं था, वो थोड़ा सा भी सेंटिमेंटल हुआ नहीं मतलब रोना धोना ऐसे कुछ नहीं किए। She came to leave me at the railway station but did not talk to talk or show any emotion वो रेलवे स्टेशन पे छोड़ने आए, लेकिन ना तो कुछ बोले मुँह से, ना ही कोई इमोशन शो किए। मतलब ऐसे ही जो कि कैसे रहूँगा, तू पाँच साल के लिए बाहर जा रहा है। Her lips moved in prayers मतलब she was all the time praying to God तो वो हर वक्त जो है गॉड के लिए प्रे करता था तो उसकी मूव लिप्स जो है मूव्ड कर रहा था प्रेयर में। Her mind was lost in prayer उसकी माइंड जो है मेंटली थोड़ा दूसरे दुनिया में खोए हुए हैं। Her mind was lost in prayers उसके माइंड भी प्रेयर में खोए हुए थे। Her fingers were busy telling the beads अब मैंने पहले ही बताया कि लोग क्या करते हैं, जो गार्लैंड होता है, एक गार्लैंड की तरह होता है, मान के चलो अगर सबसे आसान भाषा में अगर 108 रुद्राक्ष को अगर एक साथ जोड़ दिया जाए एक थ्रेड के ज़रिए तो क्या होगा? और तुम कोई कोई भी मंत्र अगर बोल रहे हो, मान के भले ही कोई भी मंत्र हो, उस मंत्र को एक बार कंप्लीट करने के बाद एक रुद्राक्ष को अगर हाथ में, हाथ से हटा लो, एक पर्टिकुलर जगह होगा जहाँ से शुरू होगा, वहाँ पे कुछ ना कुछ एक धागे का कुछ मार्क बना रहेगा। तो वहाँ से शुरू करके एक एक बार गिन गिनते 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 मतलब तुमको याद नहीं रखना है कि तुम कितने बार उसको रिसाइट कर रहे हो। तो 108 बार ज़्यादातर माने जाते हैं। तो 108 बार अगर, क्योंकि वो गार्लैंड, पूरे गार्लैंड में 108 अगर रुद्राक्ष रख दोगे तो एक एक करके तुम गिनते जाओ और एक एक बार पूरा कंप्लीट करो मंत्र को और एक एक रुद्राक्ष को पीछे कर लो। तो इससे क्या होता है ना, उसकी काउंटिंग का पता भी चल जाता है कि कितने बार हुआ 108 बार अभी हुआ नहीं है। तो इसी तरह से उसकी fingers busy telling the beads, ठीक है। तो वो जो बीड्स था उसको एक एक करके नीचे हटा रहा था, मतलब एक एक करके ले रहा था और मुँह पे प्रेयर कर रहा था, ठीक है। ऑफर रोजारी, रोजारी मतलब वही जो गार्लैंड है वही। Silently she kissed my forehead, वो जो दादी माँ, दादी माँ अपने ग्रैंड मदर, ग्रैंड ग्रैंडसन को क्या करते हैं, उसकी फोरहेड पे किस करते हैं, किस करते हैं। And when I left cherished the most imprint, यहाँ पे तो एक चीज है, व्हेन आई लेफ्ट, जब मैं वहाँ से छोड़ के आया, मतलब ट्रेन पकड़ लिए जब, I cherished the moist imprint, moist मतलब क्योंकि उसकी दादी में उसकी फोरहेड पे किस किए थे, तो that's why it's create a moist imprint, मतलब एक भीगा सा मार्क। तो ये जो मार्क होगा, as perhaps the last sign of physical contact between us, even here is a symbolic of death, death death is hint here, hinted here. यहाँ पे भी देखो एक मृत्यु की जो एक साइन है वो दिया गया है, क्योंकि हो सकता है यही लास्ट हम दोनों के बीच में फिजिकल कॉन्टैक्ट हो, मतलब उस ग्रैंडसन और उसके दादी माँ के बीच में। But that was not so, लेकिन इन सब चीजों को गलत साबित करके ये सही नहीं हुआ, मतलब दैट वाज नॉट सो, मतलब that was not the last physical contact between us. After five years, पाँच साल के बाद आई केम बैक होम, जब मैं घर वापस आया, and was met by her at the station, क्योंकि अब कब हुआ, मतलब that was not so when I return after five years and met by her at the station, मतलब जिस स्टेशन पे उसकी दादी माँ पाँच साल पहले छोड़ के गए थे, छोड़े थे उसको, उसी स्टेशन पे रिसीव भी करने आए हैं। She did not look a day older, उसको देख के लग नहीं रहा था कि उसकी उम्र जो है एक दिन भी बड़ा होगा, क्योंकि मान के चलो उस टाइम जो है ऑलरेडी वो उम्र बहुत ज्यादा था, तो लेकिन पाँच साल के बाद वो ऐसे ही दिख रहा है, वही सफेद बाल, वही क्रिस क्रॉस चेहरे पे, वही वाइट कपड़ा होंगे, तो व्हाइट साड़ी पहने हुए, तो वही सुंदरता, मतलब beauty like a winter landscape. तो ये सब चीजें जो है एकदम सेम टू सेम है सब चीजों का। She still had no time for words, उसके पास अभी भी बात करने के लिए समय नहीं है, मतलब उसकी जो हैबिट बन गया है, एक हैबिट बन गया है, लोगों के एक हैबिट होते हैं। जैसे मैंने पहले ही बताया है कि हर एक चीज इंसान की हैबिट के साथ जुड़ा होता है। जो लोग क्या करते हैं, घर से बाहर निकलने से पहले मतलब वो प्रे करके जाते हैं या फिर प्रणाम करके जाते हैं, जो भी हो, तो वो अगर एक दिन प्रणाम करके नहीं निकलेगा तो उसके मन में थोड़ा सा खटर मटर करता रहेगा कि आज मैंने कुछ, आज कुछ गलत ना हो, कुछ गलत ना हो। ये जो एक आइडिया ये कहाँ से बैठा है? ये हमारे दिमाग में बैठे हुए हैं, है ना? तो ये दिमाग में बैठे हुए पूरी तरह से, क्योंकि ये हम सब जो काम रेगुलर करते आ रहे हैं, वही काम अगर एक दिन ना करोगे तो थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा। मतलब थोड़ा सा मन में खटकता रहेगा। And while she clasped me in her arms I could hear her reciting her prayers और जब वो क्या करते हैं, जब वो उसके आर्म से मुझे पकड़े तो क्या किए I could hear her reciting her prayers मैं उसको सुन सकता था कि वो प्रेयर रिसाइट कर रहे हैं। मतलब बड़बड़ा रहे थे और प्रेयर कर रहे थे। Even the first day of my arrival her happiest moments were with with her sparrows whom she feed longer and with frivolous rebukes तो जिस दिन मैं even on the first day ध्यान से देखो इस बात को कि जिस दिन मैं वापस आया मतलब पाँच साल के बाद वो अब्रॉड से जब वापस आया नरेटर तो उस टाइम भी ऑफ़ my arrival मतलब जो पाँच साल के बाद वो जब वापस आया अब्रॉड से her happiest moments were with her sparrows लेकिन फिर भी उसकी हैप्पीएस्ट मोमेंट वही स्पैरोज के साथ बिताना बिताना टाइम ही था उस दिन भी। क्यों? क्योंकि इसमें जो है, देखो, एक हिंट दिया गया है कि उस दिन मेरे आने की खुशी में दादी माँ को सब कुछ भूल जाना चाहिए था, क्योंकि मेरा आना ही एक बड़ा इवेंट था। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं एक दोनों के बीच में जो है, एक ऐसी दूरी तो थोड़ा सा हुआ है, लेकिन और इधर जो है, स्पैरोज के साथ उसकी दादी माँ की इतने बड़े, इतने अच्छी बॉन्डिंग हो गए कि स्पैरोज उसकी जो है हैबिट के स्पैरोज को फ़ीड करना, वो उसको, वही उसके सबसे बड़ा हैप्पीएस्ट मोमेंट था। तो नैरेटर ऐसा ऐसा नहीं है कि दोनों के बीच में अटैचमेंट नहीं है इमोशनल अटैचमेंट नहीं है लव नहीं है नो इसको गलत मतलब इंटरप्रिटेशन बिल्कुल मत कर लेना। लेकिन फिर भी ये दिखाया जा रहा है कि उसकी दादी माँ जो है मतलब दूसरों को खाना खिलाते हुए वो कितना ज़्यादा खुशी महसूस करता था। तो उसकी जो हैप्पीएस्ट मोमेंट था, वो आज भी, उस दिन भी स्पैरोज के साथ बिताना टाइम था। एंड किस तरह से खिला, खाना खिलाता था उसको? होम से फ़ीड लॉन्गर जिसको वो आधे घंटे से खाना खिलाता था। लॉन्गर का मतलब बहुत ज़्यादा टाइम से, लेकिन यहाँ पे आधा घंटा मान के चलो। And with frivolous rebukes frivolous rebukes का मतलब क्या है? यहाँ पे इसको नोट करके रखो। फ्रिवोलस रिब्यूक्स का मतलब होता है कि scolding scolding with soft words मान के चलो। जैसे कि मैं अगर तुम सब अगर तुम्हारे क्लासरूम में अगर जाके कोई या फिर तुम्हारे घर में जो है कोई गुलाब जामुन के एक थाली गुलाब जामुन रख दी है तो तुम टूट पड़ोगे। आप टूट पड़ोगे तो मतलब ऐसे खाने लगोगे। अगर बता दिया जाए कि जो जितना खाएगा उतना मतलब जो जितना खा सकते हो वो फ्री है। तो तुम तो अगर दो भाई बहन हो तो क्या होगा? मारपीट लग जाओगे, मैं इतना खाऊँगा, मैं इतना खाऊँगा मतलब और तुम्हारे मम्मी के सारे इतना खा रहे हो कि भैया लग रहा है कि जन्म जन्म के भूखे हो। तो ये जो चीज़ें हैं, एक बार मैं खा के मतलब खा के मर जाओगे क्या? हम सब कुत्ते को या फिर बर्ड्स को जो जब कहते हैं तो क्या कहते हैं, मतलब इतना खाओगे कि मर जाओगे क्या? तो इस तरह से इसको कहते हैं frivolous rebukes. In the evening a change came over her, लेकिन उस दिन शाम को एक उसके अंदर चेंज आया। She did not pray, वो प्रेयर नहीं किया। मतलब it is a one of the greatest change inside her. Why? Because the person who is spending almost all the waking hours, जितना टाइम वो जगह रहते थे, all the waking hours spending her time in reciting prayers, suddenly if that person stop praying, that is one of the greatest change inside her. She did not pray. Instead क्या किए, she collected the women of the neighbourhood, got an old drum and started to sing. वो क्या किए, एक नेबरहुड के मतलब अगल बगल के जो घर के हैं सारे वोमेन्स को, वोमेन को क्या किए ना, एक जगह पे इकट्ठा किए एंड मतलब बुलाया, and got an old drum, और एक पुराना ओल्ड ड्रम लिया, एंड स्टार्टेड टू सिंग, और गाना गाने लगे। For several hours she thumped the sagging. Thumped का मतलब हाथ से बीट करना, मतलब बीटिंग, और सैगिंग का मतलब, थम्प का मतलब बीटिंग, एंड सैगिंग का मतलब, सैगिंग का मतलब होता है रैजेड, मतलब आ, इसकी रेफरेंस टेंथ, टेंथ में तुम्हें मिला था कि सैगी हेयर ऑफ ट्रिकी, जो ट्रिकी को जब वो जो एक पढ़ाई था ना the Triumph of surgery, उसमें क्या था, जो ट्रिकी के बाल थे वो स्मूथ थे, लेकिन बाकी जो डॉग्स थे उसके बाल कैसा था ना, सैगी मॉन्स्टर्स बताया गया था, सैगी मॉन्स्टर्स। क्यों? क्योंकि बाल जो थे वो एकदम उखड़ा खुखड़ा था, मतलब ऐसा नहीं कि स्मूथली शैम्पू किए गए। तो यहाँ पे सैगिंग का मतलब होता है खुरदुरा टाइप मान के चलो, जो स्मूथ नहीं है, ठीक है। Skins of the dilapidated drum, dilapidated drum किसको कहते हैं ना, डिलापिडेटेड ड्राम होता है जो रेजेड कंडीशन है, बहुत ही बढ़िया कंडीशन नहीं है, ठीक है। तो उस ड्राम के जो स्किन को, मतलब जो, जो स्किन क्या होता है, स्किन एक्चुअली जानवर के चमड़े से बनाया जाता है, तो उस स्किन को हाथ से बीट करने लगे, मतलब बजाने लगे। And sang the homecoming of warriors, और home coming of warriors, warriors क्या होता है, those who went to, went, went to, went in war, जो वार पे लड़ने जाते हैं वो वापस आना, उसको गाना गाने लगते हैं।